इकतीस तारीख को तीन बज के सत्रह मिनट दिन से माने उनका पूजन दो बज दो बज के तिरपन मिनट तक रात्रि तक चलेगा।
हम्म। बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा है कि इकतीस तारीख को दिवाली है, बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा है कि तीस तारीख को दीपावली है और कुछ लोगों को तो ऐसा लग रहा है कि एक तारीख को दीपावली है। नमस्कार, प्रणाम, मैं Amit Chaurasiya और आप देख रहे हैं Nalanda Dastak. हमारी मौजूदगी है कार्यालय में और हमारे बगल में एक पंडित जी हैं। हम इनसे जानेंगे कि आखिरकार इस वर्ष का जो दीपावली और छठ है उसको लेकर के लोगों के बीच और आम जनों के बीच बहुत ही Confusion है। बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा है कि इकतीस तारीख को दिवाली है, बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा है कि तीस तारीख को दीपावली है और कुछ लोगों को तो ऐसा लग रहा है कि एक तारीख को दीपावली है। और दीपावली के बाद फिर एक और महान पर्व आता है, उसका नाम है छठ। और छठ पूजा को भी लेकर के बहुत सारे लोगों को Confusion है। तो हम तिवारी से जानते हैं कि आखिरकार दीपावली और छठ किस किस तारीख को है और उस Confusion को दूर करने की कोशिश करते हैं। तो सरकार, कार्तिक का महीना चल रहा है और कार्तिक का महीना मतलब कि लोगों को बहुत दिनों से इंतजार रहता है कि दीपावली आ रहा है, छठ आ रहा है। लेकिन इस बार का जो दीपावली है वो लोगों में मतलब कि मान करके चले कि Confusion क्रिएट कर दिया है, एक मतलब कि टेंशन उत्पन्न कर दिया कि कहिया दीपावली है और कहिया छठ है। तो हमको विस्तार से बताइएगा कि 2024 का जो दीपावली है वो किस तिथि को है, पहली दीपावली कब है, म, आ, क्या बोलते हैं कि बड़की दीपावली कब है, Dhanteras कब है। तो सबसे पहले अपना परिचय दीजिएगा।
मैं पंडित दिनेश तिवारी, Nalanda Dastak Amit Chaurasiya के साथ उनके स्टूडियो में उपस्थित हूँ।
हम्म।
अमित जी, इस वर्ष जो दीपावली का पर्व मनाया जाता है, कोई ज़रूरी नहीं कि सब व्रत है जो कि उदया तिथि से लिया गया है, माने सूर्य उदया तिथि से नहीं लिया गया है।
हाँ। हम्म। नहीं लिया गया, हाँ।
दीपावली है जो अनुदया सूर्य तिथि से है, माने प्रदोष काल में पूजा होने के कारण
हम्म। हम्म।
दीपावली मनाया जा रहा है इकतीस को, इकतीस तारीख को।
इकतीस तारीख को। हम्म।
काहे कि एक तारीख को शाम पाँच बज के कुछ मिनट में समय समाप्त हो जाता है अमावस्या काल का, इसलिए प्रदोष काल में न रहने के कारण दीपावली माने इकतीस को ही मनाया जाएगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, मतलब कि पूरे देश में या फिर बिहार में या फिर अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग राज्य में अलग अलग तिथि हो सकता है?
नहीं, पूरे देश में, पूरे देश में इकतीस तारीख को ही मनाया जाएगा।
इकतीस तारीख को ही मनाया जाएगा। हम्म।
Dhanteras के बारे में पूछ रहे हैं तो ग्यारह बजे से स्टार्ट है मंगलवार को,
हम्म। मंगलवार दिन तारीख बताइए।
उनतीस तारीख को Dhanteras है,
अच्छा, मतलब कि उनतीस तारीख और दिन मंगलवार।
दिन मंगलवार, उनतीस तारीख दिन मंगलवार को माने Dhanteras ग्यारह बजे से स्टार्ट माने है।
हम्म। अच्छा, मतलब कि उनतीस तारीख के दिन के ग्यारह बजे से स्टार्ट होकर के फिर मतलब कि पूरा दिन चलेगा।
हाँ, पूरा दिन रात्रि तक चलेगा।
हम्म।
दूसरे दिन यानी तीस तारीख को देवत दानव माने देवताओं का माने पूजा होगा।
हम्म। मतलब छोटी दीपावली जिसको बोलते
हाँ, छोटा दीपावली जिसे कहते हैं।
मतलब कि लक्ष्मी जी का जो मूर्ति स्थापना है वो होगा इकतीस तारीख को।
हाँ, लक्ष्मी जी का जो मूर्ति स्थापना होगा वो इकतीस तारीख को ही होगा।
हम्म। चाहे वो बिहार में हो या फिर दिल्ली में हो या फिर मुंबई में हो।
उनका पूजन का समय तीन बजकर के सत्रह मिनट के बाद से माना स्टार्ट है।
मतलब कि इकतीस तारीख को।
इकतीस तारीख को तीन बज के सत्रह मिनट दिन से मन उनका पूजन दो बज दो बज के तिरपन मिनट तक रात्रि तक चलेगा।
हम्म। चलेगा, मतलब कि बड़की दीपावली है जो कि इकतीस तारीख को पड़ेगा पूरे देश में।
पूरे देश में।
हम्म।
गोवर्धन पूजा यानी दो तारीख को होगा।
मतलब कि दीपावली के दो दिन बाद।
हाँ,
ये तो हर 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 बार होता है।
एक तारीख को अमीजी अमावस्या पाँच बज के कुछ मिनट तक माने रह जाता है, तो इसीलिए गोवर्धन पूजा नहीं हो सकता है।
हम्म। हम्म।
कहा कि गोवर्धन पूजा प्रातः माने प्रातः काल में होता है, इसलिए दो तारीख को मनाया जाएगा गोवर्धन पूजा।
हम्म। अच्छा, बहनें भाई के लिए भी कोई त्यौहार मनाती है इसी दौरान, मतलब कि दीपावली और छठ के बीच में उसको शायद भैया दूज बोलते हैं शायद, है?
हाँ, भैया दूज बोलते हैं।
हम्म। तो भैया दूज का त्योहार कब और किस तिथि को पड़ेगा फिर इस वर्ष?
तीन तारीख को भैया दूज पर्व मनाया जाएगा। अपने भाई की रक्षा के लिए जम जमीन आदि बना करके कूटते हैं उसे।
हम्म। हम्म। अच्छा, मतलब कि तीन तारीख को भैया दूज, दो तारीख को गोवर्धन पूजा, इकतीस तारीख को दीपावली। और
और जहाँ छठ की बात रहा तो छठ छठ व्रत जो है जो सूर्य उदय तिथि से लिया गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिस दिन चौठ में माने सूर्य भगवान उगेंगे उसी दिन माने व्रत प्रारंभ हो जाएगा।
हम्म।
तीस बार दिन मंगलवार तारीख पाँच।
अच्छा, नहाई खाई जो होता है, लोहंडा होता है, पारण होता है, उसका तिथि बता दीजिए।
उसी को हम बता रहे हैं कि तिथि चौठ दिन मंगलवार तारीख पाँच
हम्म। हम्म।
को माने नहाई खाई होगा।
अच्छा, पाँच तारीख को नहाई खाई है और जो प्रसाद बनने को होता है वो फिर छः तारीख को होगा।
हाँ, दिन बुधवार यानी छः तारीख को माने लोहंडा जिसे कहते हैं, और लोहंडा व्रत माने होगा।
हम्म। अच्छा, और पहली अर्घ और दूसरी अर्घ?
पहली अर्घ अमीजी गुरुवार को होगा।
गुरुवार दिनांक भी तो होगा ना लिखा हुआ उसमें?
हाँ, सात तारीख को।
सात तारीख को और आठ तारीख को होगा जो मतलब कि सुबह वाला छठ होगा।
अब आठ तारीख को जो, जो होगा वो पारन जिसे कहते हैं, यानी दूसरी अर्घ पारन समापन वो दिन शुक्रवार तारीख आठ को होगा।
हम्म। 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 समापन। हम्म। अच्छा, मतलब कि आठ तारीख को जो जितना भी पर्व त्योहार है वो समाप्त हो जाएगा।
समाप्त हो जाएगा।
अच्छा, ये जो केतारी चीरने वाला जो पर्व होता है उसको क्या बोलते हैं?
उसे जेठान कहते हैं।
हाँ, जेठान। जेठान को उठान भी लोग गांव घर में बोलते हैं कि जेठान खत्म हुआ तो सब पर्व खत्म हो गया।
इस वर्ष जिस जेठान कहते हैं, जिसमें केतारी लोग चीरते हैं,
हम्म।
वो दिन मंगलवार तारीख बारह तारीख को होगा।
अच्छा, 12 तारीख को जेठान है। अच्छा चलिए, तिथि के ऊपर तो हम लोग चर्चा कर लिए। जो दीपावली में लक्ष्मी पूजा होता है, मतलब कि सरस्वती पूजा होता है, जो भी मतलब कि देवी देवताओं का पूजा होता है, उसमें लोगों को क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, सरकार कैसे कैसे पूजा किया जाना चाहिए ताकि लक्ष्मी जी का जो प्रकोप है यहाँ के आम जनों पे और मतलब कि राहगीरों पे पड़े।
उस दिन उपवास करके शांत चित्त से होकर के प्रदोष काल आने पर मन लक्ष्मी और गणेश जी का पूजन करें।
हम्म। हम्म। अच्छा, लक्ष्मी जी का और गणेश जी का, और वहाँ पे शायद सरस्वती जी, श्री कार्तिक जी सब लोग।
हाँ, जो भी देवता हैं उनका पूजन आप कर सकते हैं। कहाँ कहीं पांच मूर्तियाँ सात मूर्तियाँ बनाया जाता है, उनके लिए समय निर्धारित है।
हम्म, हम्म, हम्म।
वो सिंह लगन में माने बैठते हैं रात्रिकालीन में।
अच्छा, मतलब कि स, सभी मूर्तियों का अलग अलग मतलब कि टाइमिंग,
हाँ, अलग अलग है।
लेकिन लक्ष्मी जी का जो टाइमिंग है वो बताया कि तीन बजे से लेकर के रात्रि तक बैठेंगे।
लक्ष्मी जी का जो समय है रात्रि दो बजकर के तिरपन मिनट तक उनकी पूजन चलेगी।
तीन बजे शाम से लेकर के रात्रि के दो बज के तिरपन मिनट तक।
तीन तिरपन मिनट तक ला।
और कुछ अपने आ, क्या बोलते हैं कि जो भी आपके चाहने वाले हैं, जो भी आपको देख रहे हैं, उनको कुछ कहना चाहेंगे, पूजा करने का कोई तरीका बताना चाहेंगे जिससे लक्ष्मी माता खुश हों, प्रसन्न हों?
हर जगह अपना अपना प्रचलित मानते हैं।
हम्म।
जैसे प्रचलित उनका नियम कहता है उन अनुसार उन अनुसार अमित जी अपने गणेश लक्ष्मी जी को या पंचमूर्ति सात मूर्ति को पूजन माने करें।
हम्म।
अपने अभिलाषा की इच्छा पर है।
हम्म।
वो अपने ब्राह्मण से परामर्श लेकर के अपने सही निर्धारित समय पर उनका पूजन करें, सात चिन्ह से होकर के।
हम्म। चलिए, सात चिन्ह से होकर के किसी प्रकार का भेदभाव मन में द्वेष ना रखें और अच्छे मन से पूजा करें, लक्ष्मी जी प्रसन्न होंगे।
यदि द्वेष जलन भी है उसे भी त्याग देना है पूजा करते वक्त।
हम्म। उस समय पूजा करते वक्त।
कहा कि दीपावली है, ऐसा साल भर में माने दीपावली मनाया जाता है हर उल्लास के साथ।
हम्म। हम्म।
और दीप दान आदि लक्ष्मी कुबेर आदि का पूजन माने करें।
चलिए, ये हमारे साथ दिनेश तिवारी हैं जो कि तिथि को लेकर के जो Confusion था उसके बारे में बता रहे थे। बाकी आप भी दीपावली और छठ को लेकर के Confusion में थे तो ये जो तिथि बताए हैं उसको याद कर लीजिए और उसी तिथि को पूरे देश में दीपावली और छठ मनाया जाएगा। बाकी दीपावली के बारे में आप क्या सोचते हैं, छठ के बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम ऐसे ही देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से आपको रूबरू करवाते रहते हैं और आगे भी करवाते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहना Nalanda Dastak.